अब मैं यहां पर बात करता हूं discrete series type two. Type one समझ में आ गया आप सभी बच्चों को। अब हम बात करते हैं बच्चे type two discrete series. Discrete series किसे कहते हैं? जब आपके पास में नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन ज्यादा हो, जैसे आपके क्लास में तो ठीक है चालीस पचास स्टूडेंट्स होते हैं तो वहां एक एक बच्चे का नाम लिख करके उनका रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हैं, इसको हम individual series कहते हैं। लेकिन अगर मैं आपकी क्लास की बात ना करके अगर मैं आपके स्कूल की बात करूं कि आपके स्कूल में सभी बच्चों के मैं एवरेज हाइट कैलकुलेट करना चाहता हूं, आपके स्कूल में तो भैया फिफ्थ क्लास भी है, सिक्स क्लास भी है, सेवन्थ भी है, एट्थ भी है, नाइन्थ भी है, टेंथ भी है, इलेवंथ भी है, ट्वेल्थ भी है, और हर क्लास के तीन तीन चार चार सेक्शन भी है, हजार से ऊपर बच्चे हैं, इतना बड़ा डेटा है। और मैं चाह रहा हूं कि यहां पर इन सबका एक एवरेज हाइट कैलकुलेट किया जाए। तो अब आप सभी बच्चों के नाम लिख करके एक हज़ार, दो, डेढ़ हज़ार बच्चे, पंद्रह सौ बच्चे हैं, तो मान के चलिए पंद्रह सौ बच्चों का रिकॉर्ड अगर आप एक एक करके लिखेंगे तो आपका रजिस्टर भर जाएगा। सबमिशन करने में कितनी प्रॉब्लम होगी आपको, है ना, मानते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर एक काम किया जा सकता है कि आप जो है बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनकी हाइट सेम होगी, जैसे कि एक ये है मिस्टर ए, इसकी हाइट भी पाँच फुट है, मिस्टर बी की भी हाइट पाँच फुट है, एक कोई और निकला बीच में कहीं ना कहीं सी, उसकी भी हाइट पाँच फुट, डी की भी पाँच फुट, ई की भी पाँच फुट, ऐसे पांच बच्चे निकल गए पाँच फुट। तो मैं लिख दूंगा ना, मैं क्यों लिखूं एक एक का नाम, मैं लिख दूंगा डेटा एक्स पाँच फुट और आगे लिख दूंगा कितने बच्चों के पास में है ये, तो ये मान लो छह बच्चों के पास में, तो इक्वल्स टू मैं सिक्स, सिक्स लिख दूंगा। तो ये, ये डेटा कितने लोगों के पास में है, ये डेटा कितने लोगों के पास में, नंबर ऑफ पर्सन सामने लिख दूंगा मैं, एक एक करके नहीं लिखूंगा। तो इसी को हम बोलते हैं डिस्क्रीट सीरीज। क्लियर है बच्चे? जैसे आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन देखिएगा, ये देखिए क्वेश्चन। तो, डेली अर्निंग्स है सौ, सौ रुपए और नंबर ऑफ वर्कर सौ रुपए कमाने वाले कितने लोग हैं, पांच लोग हैं। एक सौ चालीस रुपए कमाने वाले कितने लोग हैं, दो लोग हैं। एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर, देखिए बच्चे ध्यान समझिएगा, पांच लोग मिलके सौ रुपए कमा रहे हैं ऐसा नहीं है, सौ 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 रुपए कमाने वाले पांच लोग हैं। जो पांच लोग हैं ये भी सौ रुपए कमा रहा है, ये भी सौ रुपए कमा रहा है, ये भी सौ रुपए, ये भी सौ रुपए और ये भी सौ रुपए। ये है इसका मतलब कि ये डेटा कितने लोगों ने अपने पास में रखा हुआ है, इसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। इसे क्या बोलते हैं हम, फ्रीक्वेंसी, नंबर ऑफ पर्सन। तो इसको मैं फ्रीक्वेंसी बोलूंगा, यहां पे नाम दे देता हूं अभी मैं एफ में। क्लियर है बच्चे? और जो मेरा डेटा है इसको मैं बोलूंगा एक्स में। अब आप देखेंगे हम्म। तो सबसे पहले आपका direct method कर रहे हैं। direct method में क्या होता है, डेटा के साथ में कुछ भी छेड़खानी नहीं करते हैं, जो डेटा रहता है उसी पे डायरेक्ट काम करते हैं। तो मेरे पास में मैं डेटा का सम करूंगा तो ये 100, 140 में इसका सम नहीं कर सकता हूं, समझ रहे हैं, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि तो एक एक पर्सन का डेटा है, बट ऐसे डेटा कैरी करने वाले पांच लोग हैं, तो टोटल कितने लोग हैं मेरे पास है, पांच यहाँ पर, दो यहाँ पर। तो पहले मुझे नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन समझने के लिए समीशन ऑफ एफ करना पड़ेगा, इस एफ कॉलम का सम करना पड़ेगा। सात और छः तेरह, तेरह चार सत्रह और ये तीन बीस, बीस ऑब्जर्वेशन है। अब यहाँ पर देखें मेरे पास में सौ सौ डेटा रखने वाले पांच लोग हैं, तो इन पांचों के पास में कुल डेटा कितना मिलेगा मेरा, पाँच सौ। तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूं, एफ को एक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, जिससे पता लग जाए कि ये जो डेटा है इतने लोगों के पास में, इतने हर किसी के पास में, तो इन सबके पास में टोटल कितना निकल करके आएगा। क्लियर है बच्चे, मल्टीप्लाई क्यों हो रहा है, समझ में आया आपको? अब एक सौ चालीस है तो दो लोगों को मिला करके, दो लोगों को मिला करके एक सौ चालीस नहीं है, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस दो लोगों के पास पे, तो दोनों के पास टोटल कितना होगा, तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना आपको, इसलिए एफ एक्स बन रहा है ये, ये आपका बनेगा दो सौ अस्सी। यहां पर आप सॉल्व, ये बात समझ में आई है नहीं आपको? तो यहां पर एक हज़ार बीस, आठ सौ और छः सौ और डेढ़ सौ, सात सौ पचास। क्लियर है? तो आप समीशन यहाँ पर एफ एक्स करते हैं, तो करेंगे जीरो, आठ दो दस और पाँच पंद्रह, एक छः और दो आठ, आठ और आठ सोलह, सोलह और सात तेईस और दो, दो और एक तीन। तो ये आपके पास में समीशन आ गया। अब आप मीन निकालेंगे, एक्स बार इक्वल्स टू, तो समीशन जो डेटा का हुआ है वो एफ एक्स के थ्रू हुआ है और समीशन एफ आपके पास नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, तो एक्स बार इक्वल्स टू आपके पास में three three five zero upon twenty solve करेंगे तो एकम दो, एक, दो छः बारह, दो सत्ते चौदह, दो पंचे दस, तो one sixty seven point five इसका आंसर है। क्लियर है बच्चे? यहाँ से बच्चे देखो वीडियो तो बड़ा मेरी तरफ से तो आप सब में प्रॉब्लम अगर आ रही है तो ये एप्लीकेशन की ऑनलाइन की प्रॉब्लम चल रही होगी, उसको हम जल्दी से ठीक कर देंगे।
क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? अब यहाँ देखें आप, इसी तरीके से अब हम आ गए शॉर्टकट मेथड पे। तो शॉर्टकट मेथड तो आपको पता ही है कि क्या कहता है। शॉर्टकट मेथड आपके पास में, शॉर्टकट मेथड कहता है कि भैया जो डेटा है ना, मैं उस पर काम नहीं करूंगा, मैं डेटा को छोटा करके काम करूंगा, जिससे कि डी कॉलम बनता है। क्लियर है? तो पहले चलिए बी डी कॉलम बना ही लेते हैं। शॉर्टकट मेथड कहता है कि मैं डेटा पे काम नहीं करूंगा, डेटा में से आप एक कोई चीज़ माइनस कर लीजिए, मैं डी पे काम करूंगा, जो कि मैंने यहाँ पर डेटा में से ए मैं मान लेता हूँ, किसी भी एक नंबर को हंड्रेड मान लेता हूँ, जरूरी नहीं बीच वाला माना है तो रट्टाफिकेशन वाली बात है, कोई भी नंबर माइनस करो वही तो वापस डाल देंगे। भाई जो माइनस करोगे मीन उतना ही तो आपका छोटा हो जाएगा, वापस वो डाल देंगे, मीन वापस वहीं पहुंच जाएगा, तो जरूरी नहीं बीच वाला पकड़ना है। सौ मान लीजिए, सारे लीस्ट नंबर पकड़ लिया, सारे क्या होंगे, पॉजिटिव फिगर आएगा, जोड़ना आसान रहेगा। तो जीरो, फोर्टी, सेवेंटी, हंड्रेड और वन फिफ्टी। क्लियर है बच्चे? ये मेरे पास में क्या गया, जीरो, फोर्टी, सेवेंटी, हंड्रेड और वन फिफ्टी आ गया डी कॉलम। लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि ये डेटा किसी एक इंडिविजुअल का नहीं है, डिस्क्रीट सीरीज है। देख रहे हैं नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी है, तो जीरो जीरो वाले पांच कैंडिडेट हैं, चालीस चालीस वाले दो कैंडिडेट है, तो टोटल अस्सी होगा ना। तो यहाँ पर आपको एफ को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा डी से, तो एक एफ डी कॉलम बनेगा। ये बात समझ में आई आपको? एफ डी कॉलम क्यों बना? direct method होता है तो एक्स पे ही फोकस होता है, और शॉर्टकट मेथड होगा तो डी कॉलम की रिक्वायरमेंट होगी, तो डी लेकर आया। और एक बात ध्यान रखिएगा, इससे पहले एफ तो कभी मल्टीप्लाई कर नहीं रहा था, जो हमने पीछे क्वेश्चन पढ़ा है, क्योंकि भैया एफ था ही नहीं तो करेगा क्यों वो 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 individual series था। अब डिस्क्रीट सीरीज में एफ आएगा, एफ की एंट्री इसलिए होगी डेटा एक से ज्यादा लोगों के पास में है, सेम डेटा एक से ज्यादा लोगों के पास में है, उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो जब भी फ्रीक्वेंसी आएगा साथ में मल्टीप्लाई लाएगा। अब सवाल यह है कि वो मल्टीप्लाई किसको करेगा, तो आप मेथड का नाम पढ़िए, direct method, इंपॉर्टेंस एक्स की है तो एफ वहां पे एक्स को मल्टीप्लाई करेगा। शॉर्टकट मेथड, इंपॉर्टेंस उसमें डी कॉलम की होती है तो एफ वहां पे डी को मल्टीप्लाई करेगा। step deviation method, वहां पे डी डैश कॉलम बनता है तो एफ डी डैश को मल्टीप्लाई करेगा। क्लियर है बच्चे? और समीशन दो चीजों का होता है, एक तो एफ का होगा ही होगा, तय है, चाहे मेथड कोई सा भी हो, और दूसरा आपका एफ जिसको मल्टीप्लाई करेगा उस कॉलम का सम होगा। जैसे यहां पर, यहां पर अगर आप देखें तो एफ ने एक्स को मल्टीप्लाई करा तो एफ एक्स का सम हुआ, और यहां पर एफ ने डी को मल्टीप्लाई करेगा भी तो जीरो, अस्सी, चार सौ बीस, चार सौ, चार सौ पचास। क्लियर है बच्चे? अब सॉल्व करते हैं इसको हम समीशन एफ डी, क्योंकि एफ ने डी को करा है, तो क्या है आपके पास में जीरो जीरो जीरो, ये तो आपके पास में जीरो आ गया, ये आपके पास में आठ दो दस पाँच पंद्रह, और यहाँ पर आपके पास में चार आठ बारह और एक तेरह, तेरह सौ पचास आया। अब यहाँ मीन कैसे निकालेंगे आप बच्चे, तो आपने समीशन एफ डी को डिवाइडेड बाय आप समीशन एफ करोगे, ये तो डी कॉलम के मीन आ गया, पर मुझे चाहिए किसका मीन, मुझे तो अपने एक्स का चाहिए, तो मेरा जो है डी का, डी मेरा कॉलम बना कैसे था, वो एक्स में से ए सब्ट्रैक्ट करके बना था, और मैंने बताया था जितना आप डेटा पे इफेक्ट डालोगे वही इफेक्ट मीन पे पड़ जाता है, तो आपका एक्चुअल मीन भी आपका डी ए से सब्ट्रैक्ट हो गया होगा, तो वापस ए डाल देंगे, तो आप X bar equals to A आपका क्या है यहाँ पर, ए आपका हंड्रेड है, समीशन तेरह सौ पचास और समीशन एफ, तो समीशन एफ आपके पास में ट्वेंटी है, तो ये ट्वेंटी आया। सॉल्व करेंगे हंड्रेड प्लस दो छिक बारह, एक दो सत्ते चौदह, दो पंचे दस, तो one sixty seven point five. तो ये बच्चा आपका क्या हो गया, डिस्क्रीट सीरीज हो गया। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? इसी तरीके से अगर आप बच्चे step deviation method अप्लाई कर रहे हैं डिस्क्रीट सीरीज में, तो step deviation method में यूज किस चीज का होता है, step deviation method में यूज होता है डी डैश का। तो डी डैश निकलता कहाँ से, डी से। डी निकलता कहाँ से, एक्स से। तो पहले एक्स से डी निकालोगे, डी से डी डैश निकालोगे। पहले ये प्रोसेस पूरा कीजिए, क्योंकि step deviation method है, डी डैश लेना जरूरी है। नेक्स्ट क्लासेस में हम कंटिन्यूस सीरीज को कवर कर लेंगे। हाँ जी, तो सबसे पहले आपके पास में एक डी कॉलम आएगा, फिर डी कॉलम की हेल्प से डी डैश कॉलम आएगा, और फिर एक एफ मल्टीप्लाई करेगा। हाँ जी, तो सबसे पहले आप यहाँ देखिएगा डी कॉलम निकालेंगे। डी कैसे निकलेगा आपका, एक्स माइनस ए, और ए आप क्या कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पर, सौ, जीरो, चालीस, सत्तर, हंड्रेड, वन फिफ्टी, ये आ गया। अब डी से आप क्या बनाएंगे, डी डैश। डी डैश कैसे बनता है, D column divided by C. सब किससे भाग होते हुए नजर आ रहे हैं, दस से भी हो रहे हैं, सब दस, दस से कर दो ना, सारे भाग हो रहे हैं, तो वही लो, पॉइंट में क्यों जाना। तो सी इक्वल्स टू टेन, तो ये जीरो का जीरो रहेगा, ये चार हो जाएगा, ये सात हो जाएगा, ये दस हो जाएगा और ये पंद्रह हो जाएगा। अब मैंने बताया था ना, एफ जब भी आएगा साथ में मल्टीप्लाई लाएगा, मतलब एफ मल्टीप्लाई जरूर करता है। किसको करता है, अगर direct method है तो एक्स की इंपॉर्टेंस है तो वहां एफ एक्स को कर रहा है। शॉर्टकट मेथड है डी की इंपॉर्टेंस है, वहां एफ डी कर रहा है। step deviation method है तो डी डैश की रिक्वायरमेंट होती है तो यहाँ एफ डी डैश को मल्टीप्लाई करेगा, यहाँ पे एफ डी डैश को मल्टीप्लाई करेगा। तो पाँच जीरो जीरो दो चार आठ छः सत्ते बयालीस, चालीस, पंद्रह तीन पैंतालीस। अब समीशन किसका होगा? एक तो एफ का समीशन होता ही होता है, समीशन एफ हमेशा होगा ट्वेंटी, और एक एफ जिसको मल्टीप्लाई करता है उसका समीशन होता है। तो direct method में एफ एक्स का समीशन हुआ था, शॉर्टकट मेथड में डी को मल्टीप्लाई कर रहा था तो एफ डी का सम हुआ था, step deviation method में डी डैश को मल्टीप्लाई कर रहा था तो डी डैश का समीशन होगा। तो अच्छे से एफ डी डैश, तो आठ दो दस और पाँच पंद्रह और एक, एक और चार पाँच, पाँच और चार नौ, नौ और चार तेरह, एक सौ पैंतीस। तो बस अब आपको को क्या करना है, यहाँ पर मीन निकालना है। तो मीन के लिए आप summation F D dash divided by summation F करेंगे तो ये तो डी डैश का मीन आ गया, बट ये डी से बना था, कैसे, सी से डिवाइड करके, तो मीन भी सी से डिवाइड हो गया होगा, तो सी से मल्टीप्लाई करता हूँ तो डी का मीन आ गया, वापस चला गया मीन। अब डी का मीन आया और डी कॉलम बना किससे था, एक्स से, ए माइनस करके, तो वापस उस मीन भी ए शॉर्ट हो गया होगा, तो वापस ए प्लस कर देता हूँ तो मीन आ गया होगा। ये बात मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। तो ए क्या है मेरे पास में यहाँ पर हंड्रेड, एफ डी डैश क्या है वन थर्टी फाइव, और समीशन एफ क्या है मेरे पास में ट्वेंटी, एंड सी क्या है मेरे पास में टेन। तो सॉल्व करेंगे वन सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव मेरे पास में आंसर आ गया। क्लियर है बच्चे, कोई डाउट? क्लियर है, कोई डाउट किसी बच्चे को? तो आज की क्लासेस में हमने क्या करा, क्लियर है बच्चे? अब यहां पर आप देखेंगे, कोई डाउट किसी बच्चे को? सी कैसे आएगा सर? सी बच्चे आपके मन में है कि कोई भी नंबर ले सकते हैं, जो दिल में है, जिससे भाग करने का मन करे भाग करो, कोई कॉमन, तो कोई कॉमन हो रहा हो ना इनमें से सब में से, तो वो कर लो, पॉइंट में नहीं आएगा। तो सब दस से भाग हो रहे थे तो मैंने दस ले लिया सी। आप दो भी ले लीजिए अपनी मर्जी से, तो भी आप फिर दो से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर आप दो से डिवाइड करेंगे तो मीन आपका दो छोटा हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू हो जाएगा, तो टू से मल्टीप्लाई करके वापस आप मीन पर जाएंगे। तो कुछ भी ले सकते हैं आप, पांच ले लीजिए तब भी आपका आंसर वही आएगा, वापस मल्टीप्लाई फिर आपने पांच से ही करना है। क्लियर है बच्चे? हिमांशी, ठीक है, हाँ जी। तो अब नेक्स्ट क्लासेस में कंटिन्यूस सीरीज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, लेकिन क्वेश्चन पे बाद में आएंगे, पहले इसका पूरा इंट्रोडक्शन समझना होगा आपको। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस है नेक्स्ट क्लासेस, उसके अंदर आप सीखेंगे कंटिन्यूस सीरीज, और फिर उसके बाद यहाँ बेस अच्छे से बिल्ड हो चुका होगा आपका, फिर मीडियन बहुत जल्दी निकलेगा, इतना लेंथी नहीं रहने वाला है, मोड भी इतना लेंथी नहीं रहने वाला है, तो मीन मीडियन मोड हो जाएगा। उसके बाद आप कुछ क्वार्टाइल, परसेंटाइल, डिसाइल, ये चीज़ें हम निकालेंगे।